अब आप सीधे कहेंगे कि इस वीडियो से सीधे आप मोबायल को अनलोग करना सिखाओ मेरे पास समय नहीं है पर फ्रेंड्स एक दो मिनट रुख जाओ जहां पे आपको मैं थोड़ा सा इंट्रो दे देता हूं तभी मैं आपको इसके स्टेप्स को सिखाऊंगा सबसे पहली बात वीडियो को सुरू करने के पहले कि वीडियो को पूरा ज़रू देखिएगा जहां पे आपको एक एक स्टेप आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है यदि आप बढ़ा के देखेंगे स्किप करेंगे तो आप साहथ टुटोरियल वीडियो से कुछ सीख नहीं पाएंगे और इस वीडियो में जहां पे आपने टाइटल और थम्लेन को देख लिया है जहां पे मैंने आपको बताया है कि आप अपने मोबाइल के किसी भी पीन लोग पैटरन लोग फेस लोग फिंगर प्रिंट लोग को आप अनलोग कर सकते हैं इससे पहले कि हम आ नहीं समझ पाएं हो नहीं सीख पाएं हो यह एक वीडियो को देखने के बाद आपकी जिन्द की बदल जाएगी आप स्मार्टफोन के मास्टर बन जाओगे और सबसे इंपॉर्टेंट बात आपके पास यदि एंड्रॉइड है कोई भी कंपनी का हो चाहब हूँ आपके प पासवर्ड को रिशेट कर सकता है इसलिए ध्यान से देखिएगा तब यह आप समझ सकते हैं वीडियो बहुत जादा लंबी नहीं होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम आपको जो आफ्लाइन मैथेड है उसके बारे में बात करेंगे जिसके हेल्प से हम आपके आपके स्टेप के तरफ लेके चलते हैं आप जो देख रहे हैं मेने हाथ में एक स्मार्टफोन है और यह एक एंड्रॉइड स्मार्टफोन है और यह जो नाम है इस कंपनी का मैं नहीं बताऊंगा और आपको लगे है कि यह जो मैधेड है अस्प्रेसल इसी कंपनी के साथ काम करता इसा नहीं है सारे Android में सेम वर्क करता है तो इसकी जो पहला स्टेप की जो शुरुवात होती वह होती है इसके लॉकिंग इंटरफेस से जो आपकी सामने मेरे हाथ में है और इसे जब हम अनलॉक करने के लिए उपके तरफ स्लाइड करते हैं आपको यहां पे पासवर्ड डलन करते हैं फिलाल यहां पे आपको नीचे देखने पे एक option दिखेगा वन अनली option आपको यही मिलेगा और कोई option आपको मिलने नहीं वाला तो आप इसको इमर्जन्सी कॉल को यहां पे क्लिक करके open कर लेंगे इसके बाद आपको यहां पे इमर्जन्सी कॉल्स ओनली का जो पे इस नंबर को आपको डायल कर लेना है और यह सारे android में common है यह बदलने नहीं वाला इस नंबर पे आपको सके तो इसका screenshot लेलो बहुत ही काम आएगा फिलाल आपको करना क्या इस नंबर के साथ मैं आपको बतायाता हूँ आपको इस नंबर पे यहां पे सिर्फ और सिर्फ त पूरा हो जाता है अभी आपके handset में हमने offline mode को activate कर दिया है और इसका एक step और बाकी है आपको इस handset को airplane mode में डाल देना है जो कि हमने video के starting में ही इसमें डाल दिया था मैं फिर भी आपके सामने इसका demo देता हूँ इसे off करके फिर से on कर देता हूँ अब आपका जो steps है वो offline mode का वो complete हो गया है अब इसके बाद हमें computer कर सकता नहीं पड़ेगी इसलिए मैंने इस method को apply किया यदि आप computer से करना चाहते हैं comment करें हम आपको बताएंगे फिलाल आपको अगला step क्या लेना है अपने handset को unlock करने के लिए वो भी successfully तो अब आपको मैं बता दूँ हमारे service center में Google FRP code का इस्तमाल किया जाता है इसके बाद जो कि आपको service center वाले यदि आपके कोई दोस्त हैं कोई family है या आपके कोई पहचान वाले हैं तो आपको उनसे ही मालुम चलेगा फिलाल मैं आपको बतायता हूँ कि Google FRP code एक ऐसा code होता है एक security code होता है जो कि Google के द्वारा आपको दिया जाता है लेकिन ये code का एक दिमेडिट है कि ये हर महने बदल जाता है और हर महने जो latest code है वो हमें Google FRP code के रूप में मिलता है तो अभी का जो latest code है यदि आप इस वीडियो को latest में देख रहे होंगे तो आप इस code को जो कि मैं यहाँ पे आपके सामने डाल रहा हूँ आ उस case में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में हमें जोइन करिए जैसे हैं आप हमें जोइन करेंगे हमारे टीम के तरफ से आपके साथ दो काम होगा पहला कि आपके WhatsApp नंबर पे वीडियो कॉल चला जाएगा और वहां से हम खुद ही आपके handset को पांच निन call करना है इस तरह से simply call करेंगे और यहां पर पहले की तरह आपको call field मिलेगा इससे आपको ok कर देना है और इससे 7 time आपको गिन के करना है 3, 4, 5, 6, 7 अब इसके बाद आपको simply यहां से इस code को हटा देना है और अब आपको यहां पे dial करना है एक नया number जिससे आपका engineer mode activate होगा और वो code है star, hedge, 8, double 9, or hedge और फिरेंड आप दे सकते हैं हमारे smartphone में engineer mode नाम का जो option है वो यहां पे आ चुका है अब जैसा की नाम है अब तो आपको साइद इस बात पर भड़ो सा हो चुका होगा कि अब आप यहां से अपने handset को unlock कर सकते हैं unlock तो छोड़िए आप यहां से लिखना चाहते हो कि engineer mode कैसे काम करता है तो आप हमें comment करें हम आने वाले कुछ दिनों में यदि मेरे पास total 1000 comment आ जाते हैं minimum तो हम इसके उपर एक special dedicated video बना देंगे जिसे देखने और सीखने के बाद आप a smartphone के master बन जाओगे और मेरी guarantee कभी भी आपको service center नहीं जाना होगा आपको एक option देखने को मिल रहा होगा manual test आपको इसे click करना है और इसके बाद यहां पे आपको simply एक नया page मिलेगा इसमें सबसे last वाले option पे चले जाना है जो की other का है अब इस other वाले page पे आपको कुछ option और भी देखने को मिल रहे है तो हमें यहां पे बारिकी से 3-4 option पे का पास्ट का option है read reading reset complete indicator इसे आपको क्लिक कर देना है अब आपको यहां पे एक pass का message आपको मिल रहा है यहां पे फेल आ रहा है तो समझे इसका मतलब कि यहां पे अभी तक आपने जितने भी process किये हैं वो सब सही रास्ते पे होंगे तो pass आएगा और यहां आपने कहें भी तो यहां पे pass आजाएगा मेरी तरह अब यहां से आपको back आना है अब आपको यहां पे जो सबसे ज़्यादा important steps है वो मैं आपको यहां पे करके दिखाने जा रहा हूं तो यहां पे आपको number 2 पे एक option मिल रहा होगा read write important log test आपको इसे click करना है और इसके बाद आपको यहां पे देखने को मिलेगा confirm करने का cancel और okay का option लेकिन friends आपको यहां पे इसे confirm में मतलब okay नहीं करना है आप इसे cancel कर देंगे जब आप पहली बार करेंगे लेकिन आपको same process दो बार और करना यानि कि total तीन बार करना है तो मैं इसे फिर से repeat mode पे कर देता हूं और हमने यहां तीन बार कर दिया लेकिन अब आपका last step बाकी है इसे हमें चौथी बार भी क्लिक करना है और इस बार हमें इसे okay कर देना है और आप देखेंगे आपका wrong password यहां पे आ गया है वो resetting mode पे चला गया है बस last step आपका handset unlock हो जाएगा और last step क्या है नंबर 3 पे आप दे सकते है क्या से हमें देखने को मिल रहा है इसे क्लिक करेंगे और आप यहां पे देख सकते हैं यहां पे आपके जितने भी की है मतलब pin, pattern, password, fingerprint और face lock सब यहां पे आपको pass देखने को मिल रहा है मतलब आपका जो pass जो key है वो यहां पे reset हो चुका है इवें कि आपका जो Google का key है जो आपने handset में लगाया होगा वो भी यहां पे pass हो चुका है अब आपको सिर्फ यहां पे cross check करना है कि आपका handset unlock हुआ की नहीं हुआ उसके लिए हम simply यहां पे home button को click करेंगे और आप देख सकते हमारा यह handset successfully unlock हो चुका है वो भी बिना data के loss ह हुए हुए तो इस तरह से आप अपने handset को unlock कर सकते हैं आपका अभी भी unlock नहीं हुआ है उस case में आप हमारे चैनल को subscribe करिए join करिए जैसी आप हमें join करेंगे हमारे team member का आपके पास एक whatsapp पे video call चला जाएगा और उस video call के help से हम आपके handset को 2-5 minute के guarantee में आपको unlock करके देद तो आपके एक वार्ड join option को try जोड कीजिएगा